नमस्कार साथियों cbvikal itiguru में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं iti के सरकारी marksheet और iti के private marksheet के बारे में, क्योंकि तो बहुत लोगों को कन्फ्यूजन है। कोई कई लोगों ने कमेंट किया था कि जो है अगर private से करते हैं तो क्या उस iti के marksheet की value होगी, क्या उसे गवर्नमेंट जॉब में लगा सकते हैं कि नहीं लगा सकते हैं। तो बहुत लोग कन्फ्यूजन होता है कि अगर कहीं जॉब में लगाना हो private marksheet का तो उसकी value होगी कि नहीं होगी, क्या उसका डिमांड होगा कि नहीं होगा। तो पूरा विस्तार से चर्चा करने वाले हैं और आपको अच्छे से पूरा विस्तार से समझाने वाले हैं कि सरकारी और private marksheet में क्या अंतर होता है। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको बताते हैं कि गवर्नमेंट और private iti marksheet में क्या अंतर होता है। फिर आपको एक सरकारी marksheet और एक private marksheet दिखाएंगे और आपको अंतर बताएंगे इन दोनों में अंतर क्या होता है। तो सबसे पहले आपको बता दें कि अगर आप गवर्नमेंट iti से करते हैं, ठीक है, गवर्नमेंट iti से करते हैं तो वहाँ पे आपके marksheet पे लिखा रहेगा गवर्नमेंट iti लिखा रहेगा, ठीक है। अगर आप private iti से करते हो तो आपके marksheet पे लिखा रहेगा private iti, जो उसका नाम होगा iti का वहाँ पे लिखा रहेगा private iti, ठीक है। जैसे मान लो यहाँ पे मैं लिख दे रहा हूँ CBVikal, ठीक है, तो यहाँ पे CBVikal private ITI हो जाएगा। ऐसे ही गवर्नमेंट iti जो रहेगा यहाँ पे उसका नाम लिखा रहेगा, फिर ज़िले का नाम लिखा रहेगा। तो यहाँ पे अंतर क्या होता है? अंतर इतना है दोस्तों कि अगर marksheet में आ, सरकारी से किए हैं तो गवर्नमेंट iti लिखा रहेगा, private से किए हैं तो private iti लिखा रहेगा। अब सवाल ये है कि अगर आपको लगता है कि इन दोनों marksheet में अंतर है तो आपको बता दें फ्रेंड्स, इन दोनों में चाहे गवर्नमेंट हो चाहे private iti हो, आपके पास किसी भी सर्टिफिकेट हो, इन दोनों में कोई अंतर नहीं होता है फ्रेंड्स, कोई भी अंतर नहीं होता है। अगर कोई गवर्नमेंट की वैकेंसी आती है तो दोनों लोग अप्लाई कर सकते हैं, चाहे private से iti किए हों चाहे गवर्नमेंट से iti, क्योंकि private सेक्टर में भी उतनी ही मान्यता होती है जितनी कि गवर्नमेंट iti वालों की होती है। तो बता दें कि यहाँ पे कोई अंतर नहीं होता है। गवर्नमेंट की कोई वैकेंसी आती है तो वहाँ पे क्या होता है कि आपको चाहे गवर्नमेंट iti वाले हों चाहे private iti वाले हों, इन दोनों को इन दोनों को एंट्रेंस एग्ज़ाम देना होता है। उस एंट्रेंस एग्ज़ाम देने के बाद जो है उनका मेरिट बनता है, फिर उनके बाद उनका सिलेक्शन होता है। अब चाहे private से किए हों चाहे गवर्नमेंट से किए हों, उससे कोई मैटर नहीं होता है, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। आपको दिखाते हैं एक marksheet, आपको थोड़ा सा कुछ और अंदाज़ा मिल जा सकता है वहाँ से। तो दोस्तों, मेरे पास एक marksheet यहाँ पे मैं आपको दिखाना चाहूँगा। यहाँ पे देख सकते हैं प्रोविजनल नेशनल ट्रेड सर्टिफिकेट का ये आपके दे सकते हैं यहाँ पे, जो कि ये SCVT द्वारा लिया गया है, मतलब कि NCVT मान्यता प्राप्त है, यहाँ पे दे सकते हैं। यहाँ पे रेड कलर में लिखा हुआ है NCVT। और आपको बता दें कि यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे गवर्नमेंट iti का है, यहाँ पे देख सकते हैं गवर्नमेंट iti लिखा हुआ है कानपुर, तो यहाँ पे गवर्नमेंट iti कानपुर लिखा हुआ है, तो यहाँ पे देख सकते हैं। और इसके बाद जो है यहाँ पे आएंगे तो इनका पूरा डिटेल दिया गया है और इनका नंबर वगैरह दिया है। थोड़ा सा ये जो है पुराना है, मैं आपको नया भी दिखाऊंगा, ठीक है, थोड़ा सा पुराना है, दो, जुलाई 2012 का दे सकते हैं, दो, जो, जो 2012 का है आप देख सकते हैं। और ये है इनका जो है जितना जितना नंबर उन्होंने पाया है ये दिया गया है इसमें। तो ये जो सर्टिफिकेट है ये आपका है किसका जो है, ये गवर्नमेंट iti का है। और आपको दिखाते हैं यहाँ पे एक जो है ये आप देख सकते हैं, ये है प्रोविजनल नेशनल ट्रेड सर्टिफिकेट जो कि A B S C S C B T द्वारा मान्यता प्राप्त है यहाँ पे। और आपको बता दें कि ये जो है ये एक private I T संस्थान से संस्थान का है, private I T संस्थान का यहाँ पे देख सकते हैं। तो आपका जो private I T I यहाँ देख सकते हैं कि श्री लाल, ठीक है, Shri Lal Bahadur Shastri private I T I Gorakhpur. तो देखिए यहाँ पे लिखा, क्या लिखा है, Shri Lal Bahadur Shastri private ITI Gorakhpur. तो ये फ्रेंड्स क्या है आपका, ये है private ITI का marksheet. और अब यहाँ पे अंतर कुछ भी नहीं है, आप देख सकते हैं सिर्फ private और जो है private का है और गवर्नमेंट का अंतर इतना है कि private लिखा हुआ है और उसमें गवर्नमेंट लिखा हुआ था। और इसके बाद आपके देख सकते हैं कि यहाँ पे जो यहाँ पे नंबर वगैरह दिए गए हैं वो नंबर आपको यहाँ मिले हैं। बाकी सारा चीज़ यहाँ पे प्रोसेस वही है। यहाँ पे एस सी बी टी द्वारा मान्यता इसमें भी प्राप्त है और एस सी बी टी उसमें भी प्राप्त है, जिसमें आपको गवर्नमेंट है दिखा तो उसमें भी है। तो कोई अंतर नहीं होता फ्रेंड्स। अगर आप लगता है कि आपको लगता है कि आ, कोई अंतर होता है, कोई अंतर नहीं होता है इन मार्कशीटों में, private हो चाहे सरकारी हो, चाहे सरकारी से हो, कोई अंतर नहीं होता है। बस अंतर इतना होता है कि marksheet में आपके private लिखा होता है और सरकारी में बस गवर्नमेंट I T लिखा होता है। अंतर इतना होता है कि गवर्नमेंट जो I T I होते हैं इसमें फ़ीस कम लगती है और private I T I में फ़ीस थोड़ा ज़्यादा लगती है। यही कारण है कि गवर्नमेंट की तरफ लोग ज़्यादा भागते हैं। और आपको अगर बेटर ट्रेड लेना हो, अगर आपको अच्छे परसेंटेज नहीं आए हैं तो private ऑप्शन आपके लिए बेटर होता है, इसका स्कॉलर भी उतना ही आ जाता है। लेकिन आप गवर्नमेंट बेटर से अगर गवर्नमेंट से करते हैं तो आपको बहुत ही ज़्यादा बेटर होगा, बेनिफिट मिलेगा, क्योंकि यहाँ पे सारी सुविधाएं आपको मिल जाती हैं आसानी से। तो I hope का ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छा लगा। कोई डाउट हो फिर भी तो कमेंट करिए, आपका जवाब पूरा दिया जाएगा। Thanks for watching.